बैने डाइब इस जो फी च्री उपने चला रखी है और सब्सट निश्छी स्चुनहीं का रखा है ऐसे दिर में कीडम क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं और वहां पर अपने जो प्लांटी से अब है उसमें वैलगी हो गया दा हो गया तीसरा गर लेते हैं वहां यह लेने से पहले आप थोड़ा सा आपका एल्गी और ब्राइफ हेटा फिर से रिवाइज उसके लिए मैं आप से कुछ से डिसकस करता हूं अभी पहले देखें आप एक था स्टेरेल जेकेट एक सब्सक्राइब आया था यह यह प्रीं परिय। में बादं करेंगे आगे एंब्रियो किसे नहीं बन रहा था एल्गी में नहीं बन रहा था तृटा विए है तो अजगे मैजीमं टीं म्सक्राइब टीं कुछ एकistles ठावड हो सकते हैं उसे प्रकार से ब्राइव आये थे तो नम इस्तानों के ओपर दल्दली वागों के ओपर टेस्टेल इस्तानों पर यहां पर पाई जाते थे पूर्त या मैक्जिमंट जो प्लांट है वो स्थल के उपर अगर कहीं मिलेंगे तो आपको मिलेंगे टेरडोफाइट आगी तो मेचीशिमन तेरिस्टिल कहा है वेमिटैट डोफायटिग और दो परकार की स्टेज होती है ब्राइफ़ायट पड़ा तो यह पड़ाता कि श्पोर फाइटक स्टेज है वो गेमिटैट पर डीपेंड रहे हुआ तो अलग नहीं होती है और अब जब टेरिटोफाइटा पढ़ेंगे तो आप मान के चलिए कि तीसरी बात आजाएगी कि स्पोरोफाइटिक स्पेज डो मिनेट है अंदर बहुत कम समय के लिए होती है अगे कि रिप्रॉड़ॉक्शन की बात करें तो लगी में वैजिटेटिव एसेक्सवल और सेक्सवल तीनों प्रकार बात रिप्रॉडॉक्शन था ब्रवाफाइटा के अंदर यहां पर आएंगे तो तीनों परकार मिलेंगे जब बात करेंगे स्पोर की तो देखें क्योंकि अपके अल्गी में तो स्परोफाइटिक स्टेज नहीं है परेट जाएगा तो स्पोर बन रहेते शारे के सारे एक समान थे लेकिन तो आप क्या हो जाएगा हो मोस्पोर विवागा है स्वाल फ्रटला वाए में हीट्र ते लिए लेकर इससे और वास को बंद थे पहलों सब्सक्राइब नहीं तक नहीं था लेकिन प्रजेंट हो जाएगा किसके अंदर टेल्डूफायटा प्लांट को रूट इस पूलिव के अंदर इजली क्या कर सकते हैं डिफेरेंशेट कर सकते हैं और वेस्पुलर सिस्टम परजेंट है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि इसके अंदर जाइलम और फ्लोयम भी पाए जाता है इतने से बाते आप कंपेर करके इस सबसे लिख सकते हो अब देखो एक एक बाते अपना लिखते हैं अगला जो अपना है वो है क्या पेरिड ओफ हाइटम ठीक है इनी क्रम की अनुशार आप आंसर दे सकते हो इसी क्या साथ से लिख सकते हो ठीक है पहला क्या लिखोगे इसमें देखो पहला जो सब्द है तेरोन है उसका मतलब होता है फर्ण या फेदर्स पहली बात होगी तेरिडोफाइटा का कि प्लांट गिंडम का का करेफीटे आपक के बोते था है कि इसको क्या बोलते है यह अगे वात आ जाएँगी आगे इनको अभी ऑपन हेटी लिखे ने ले लिखें कि फर्स्ट मैक्जिमंग टेरिस्ट्रियल प्लांट मैक्जिमंग कुछ एक पहुत हो सकते हैं लेकिन अधिक्तिक प्लांट कैसे होंगे क्या होंगे प्लांट होंगे दर्टी पर स्तल आवास में पाई जाएंगी ठीक है वो जलिये में थे लिए वाले और यह पर डिसकस कर कि इसमें आपको क्या रखना एक बात यह एक बात आपको यह रखनी है की पुस्प रहीत कुमा बीज रहीत कुमा फल रहीत कुमा इस पोर उत्पन करने वाले वेस्कुलर प्लांट अब वेस्कुलर प्लांट है इसका मतलब वपन बहुत सकते हैं इसके अंदर वेस्कुलर सिस्टम प्रजेंट है ठीक है अब देखें जाइलम और फ्लोयम के चार चार वाग होते हैं वह अपन टीशू पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे अभी आप इतना याद रखो कि जाइलम जो है और फ्लोयम है उस उसका जो जाइलम का जो भाग है एक वेसल्स ठीक है और फ्लोयम का एक वाग है तो है सीवी ट्यूब और एक वाग है केम्पेनियन सेल्स noi कि यह एक तीनों के तीनों चीजें एपसेंट होती है और फोर हैं और यह चीज़ें आपको यहाद रखने हैं कि टेल्डो फॉंटा में 내려종 होती हिस अब आप इसे प्लांट जिन में एक बात और याद रफला आपर रूट है इस्टेम है और क्या है आपका लिव्स है इसमें इसी डिफ्रेंशेट आई इसे प्लांट जिन में रूट इस तेम लिव असनी से पाई जाता है इससे प्लांट इन में क्या नहीं होगा तो बीज नहीं होगा तो क्या नहीं लगेगा और पुस्व में लेगे लेकिन इसके अंदर भारग दफल है परजेंट है लेकिन वाय लेकिन कैडल प्लाय। तो इन चार प्रकार की से एक प्रकार की से उसका गूप यहां पर एपसेंट है और फ्लॉयम के अदर सीवी टूबर कंपेनियम नहीं पाएजाती है और इसके अदर सेकेंडर ग्रोथ नहीं पाएजाती है तो परजेंट है ते उस वेज़ार सिस्टम में यह चीज़ें क्या होती है आलागी पुछब यह वह दो है तो आपको क्या रखना है आपको पर इस पॉरो फाइटिक इस टेज sporophytic stage के आहां पर dominant है sporophytic stage कैया है dominant है लेकिन एक बात बने यहां भी बताई है spor बनेंगे वो दो परकार के बनेंगे जबकि अनि이 यहां पर दो क्रकार की चीजे होंगी यहां पर spor में homo भी होंगे और क्या होंगे hetero भी होंगी थिका है आप ड़्टिर अपने टो स्पॉरि यह सपॉरी विए गार लग लग उसके अंदर क्या हो गया कि मेल अलग होगा है और फिमेल अलग होगा तो कि मैं परका गयां और इसको आप ए से कैसे आधल फोगे किह लिगे अलग है अलग है सवय मैस Dieja मतलव टो-क्रünde कि आई मतलब आप आम्मा होती है अम्मिं वती है उसको आई पहलते हैं करस्व्षाल 2 तो अलग-अलग का मतलब है हेट्रॉस्पोरि अलग-लग का मतलब है हेट्रोस्पोरि और यहां पर एसका मतलब यां-दाय रखना है स्रीलेजीनेला M का मतलब याद रखोगे मारसीलिया S का मतलब रखोगे सालवीनिया और I का मतलब याद रखोगे आईसोइट्स सिलेजीनेला सालवीनिया और आईसोइट्स इन चार के अंदर हेट्रोस्पोरी उतीर बाकि इतना भी प्लांट है उन सब के अंदर क्या मिलेगी आपको होमोस्पोरी मिलती है और अपवाद हो सकते हैं पर इन आपको आपको चार याद रखना इतने में काम सर जाएगा अपना सिल्वेस में इतने दर है इन चार के तरक्या होगी हेट्रोस्पोरी पाई जाएगी ठीक है स्विश्पोर सिस्टम का मतलब है कि जाएला प्लोय परजेंट है और इस नहीं होते लेकिन स्वोरध पन करती है स्वॉप्पन इस लिए करते कि लो मिलेंट है इस व्षाठी किसमें मिलेंगे चार के अंदर याद रखना है सब्सक्राइब देखें इसके अंदर आपके रूट इस्ट्रेम और लिव तीनु प्रेजेंट है है दिए बिए प्रेजेंट हैं जिसमें रूट और लीव थे नहीं पाए जाती और इसका नाम है सई Alexandria प्रवाल याद कर लोटना लोट गमलब बिना पैंदेगा लोटा ही बाकिस सब में पॉजा तो इसके लिला है तो लोटता है कि लोटता है तब ही मान लोट जाता है तो बहुत ही कि नीचे पढ़ जाती है तो तीमिये श्माण लोटने वाला प्लांट है अब देखो आगे पढ़ो आपर क्या पढ़ लिया है यहां पर इनको देखो मैं क्लियर करते हैं है अपने हो गई इस पोर बने हो मोश्पोरी वेस्पुलर सिस्टम बोड़ी यह सब आजाती इतनी सब बाते ले अब मैं बात अपनी बस्तिया रिप्रोडुक्शन की यहां पर लेते हैं रिप्रोडुक्शन मैंने पहले ही बता दिया इसमें तीनु परकार का होगा वेजिटेटीव भी होगा उसलिटेटीव दवाराक्षन है है इस आड़ गया और क्तिर रखले कोहईने आप देखें अचैंक्डंट मेश्पूर अब एक वह किसके द्वारा सब्भेट और एक इसके दोरा घ्यमिट ओ फैट की द्वारा हो जाएंगा यह आपको बेज़ेटेटेव रिप्रोड़क्टिशन अधर क्या ओसकता है जैसे मां लोग कि यहां उन्हों हो जाएगी कई बार कि ऐता है कि इन फ्रेंगंटेशन में लेगा क्वेशाएग उनल मोगदेशन हैं बूलूल हो्ये सब क्या के लिवारी कौह कर लीता है मैं तरहा है जो अब देखो अब चौप सब्सक्राइब इसको यह प्लांट है जो प्लांट है उस प्लांट के उपर एक इस्ट्रेक्चर होती है उस इस्ट्रेक्चर को बोलेंगे इस पॉरफिल क्योंकि इसके अंदर क्या बनेंगे इसके उपर बनेंगे इस पोरेंजिया इस पोरेंजियो क्या बोल सकते हैं इनको बोल सकते हैं आप इंदी में आत करो तो बोल सकते हैं इसको बिजानु दानिया मतलब ऐसे हैं पार्ट जिसके अंदर क्या बनेंगे बिजानु बनेंगे यह क्या होगे इस पोरेंजिया अब देखो होमोस्पोरी होगी तो सारे के सार स्पोर बनेंगे दो प्रकार के स्पोर जो जैसे मालोगी एक जो है वह साइज में चोटा होगा है बड़ा होगा जो छोटे वाड़ा है उसको क्या बहुत सकते हैं माइक्रो स्पोरेंजिया और जो बड़े वाड़ा है उसको क्या बहुत सकते हैं मेगा स्पोरेंजिया ठीक है यह वाले होगे अब यह यह वाले स्पोर बनेंगे वह क्या मिलेंगे है वह होंगे है तभी तो दो स्पोर बनेंगे अब देखें इस से कंडिशन से जो जो स्टती आएगी ना यह वाल दो बात हो गई है स्टत्रशन च्पंध में इतनी बात रख सकते हो आगए यहां से करें आए क्टिशन रही उसको क्या बोल दिया क्या वह वह दिया क्योंकि गेमिट टो फाहइट जो बने देखें यह तो इस स्ताथी बनेगी उसको बोलेंगे प्रो थेलस और प्रोप थेलस की जो सेफ है वह क्या होगी हर्ट सेफ होगी याद रखना आपको और इस प्रो थेलस से दो परकार की चीज़े बन जाएंगी एक का नाम होगा क्या एक का नाम होगा R की गोणिया और एक का का नाम होगा N3DR आप ऐसे अद्रक्सितों यह क्यों गया और यह क्यों गया मेल पार्ट गया ब्रायों भाटव अब इस्ततिति दोनु क्या है मुल्टी सेलूलर है और यहां भी ऐसा ही है इसके साथ में आपको एक बाद क्या रखनी है कि आरकी गोनिया और एंध्रिडिया दोनु के उपर एक और आरान का नाम क्या है याद करो आरों का नाम है क्या स्टेरल जेकेट अब शेकेट है तो अब जो एंध्रिडिया ओगा ठिका इस एंध्रिडिया वाले पार्ट से क्या बनता है एंथ्रूज़एड और और की कोनिया से क्या बन सकता है और की जोईड यह आप सीधा सीधा याद रखो क्या बनेगा एक बनेगा ब्रया फाइटा को थोड़ा सा याद करो अब यहाँ पर यहाँ पर भी जलकी आऊशिक्ता पड़ेगी पानी के पहुंचेंगे पास में और प मिनसे के पाइग और एक ऐसे भी पहुंचेंगा दोनों का मिलन होगा और मीलने से क्या बनेगा यह बंब क्या भी सोखोर्षांस की बनीडि यह इसका नाम क्या होगा एंब्रियो और यहांसे यह पर एंब्रियो का फॉर्मिशन होता है वेश्टेटिव एक्सेश्वल सेक्सवल प्रोड़क्षन वेश्टेटिव जो एसेक्सवल स्पोरफाइट से बनेगा चीज़ बढ़िंग प्रेग्मेंटेशन और गुल्बिल किसके टाइप हो गए इस पॉर्मिश्टेटिव के प बनेगा इस प्लांट यहां तक एसे रिप्रोडक्षन की बात आगी जानौ दानिया तो क्येंगे यह प्रोदिया और यांति और ऑपेलेगा और यह जलकी बुदिक का फॉरुज हो गया कि और सेक और दोनों के उपर क्लासिकेशन और इसका सलाइट Qva borrow 4 बिश्यकित ह स्टेल मिक्टेट हैं यह मुद्धफ्न के नुट्ट कर लिया आपके जन изб करेक्ट पुरी उते हैं सेलेंट ते हैं अब क्या करेंगे इसका इसका क्लासिफिकेशन और इसका एकोनोमिक इपोर्टास है वो नेक्स वीडियम देखेंगे आज करेखने जन्मेवाद करेंगे